हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं IGNOU जुलाई 2024 सेशन की एडमिशन कंफर्मेशन के बारे में। सो, बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे हैं, सर हमने एडमिशन के लिए अप्लाई किए हुए काफ़ी टाइम हो चुका है, हमारी यहाँ पर अभी तक कंफर्म नहीं हुई है। सो, जैसे कि आपको पता था कि जुलाई सेशन के लिए अभी एडमिशन स्टार्ट हो गई थी, जून के हाफ मंथ से ही एडमिशन के लिए अप्लाई करना स्टूडेंट्स ने स्टार्ट कर दिया, जिसमें से कई स्टूडेंट्स की यहाँ पर कंफर्म हो गई है, लेकिन जो बचते हैं उनकी बहुत ज़्यादा क्वेरी आ रही है, सर एडमिशन हमारी कब कंफर्म होगी, कंफर्म क्यों नहीं हो रही है, और अगर कंफर्म नहीं हुई तो क्या हमारे जो वहां पर हमने फीस पे की हुई है वो हमें रिफंड मिलेगा भी या फिर हमारे सारे पैसे वहां पर चले जाएंगे, और क्या रीजन हो सकता है सर कि हमारी एडमिशन कंफर्मेशन में डिले हो रहा है। सो अगर तो आप एडमिशन लेने के बाद इस वीडियो को देख रहे हैं सो don't worry, आपको आंसर मिल जाएगा। लेकिन अगर आप एडमिशन लेने से पहले भी देख रहे हैं तो वीडियो को एंड तक वॉच कर लेना, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बताऊंगा जो आपको एडमिशन लेते टाइम फिर वो वाली मिस्टेक्स भी मत करना। सो गाइस चलिए अभी वीडियो को शुरू करते हैं एंड जानते हैं IGNOU जुलाई 2024 सेशन की एडमिशन कंफर्मेशन के बारे में। तो देखिए दोस्तों अभी हम मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि यहाँ पर अगर आपकी एडमिशन अब तक कंफर्म नहीं हुई है तो क्यों नहीं हुई है, ठीक है, इस बात को समझ लेना, तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि एडमिशन कंफर्म कब होगी। सो देखिए सबसे पहले मैं आपको अभी इग्नू की ऑफिशियल वेबसाइट दिखा रहा हूं जहां से आपने एडमिशन ली थी। तो जैसे हम रजिस्टर ऑनलाइन पर गए, फ्रेश एडमिशन पर गए, यहाँ से मैंने ओडीएल मोड को चूज किया या फिर ऑनलाइन को चूज किया, उसके बाद आपके सामने ये इस तरीके से इंटरफेस आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आपको डॉक्यूमेंट्स बताए गए थे, तो प्रॉपर समझना चीजों को आपको पता चलेगा। सबसे पहला रीजन क्या हो सकता है, ठीक है, डॉक्यूमेंट से भी पहला एक रीजन है कि देखिए जब यहाँ पर स्टूडेंट्स ने स्टार्टिंग में, जिन्होंने देखिए जैसे ही एडमिशन स्टार्ट हुई जुलाई सेशन के लिए, उन्होंने एडमिशन के लिए अप्लाई कर दिया, अपनी डॉक्यूमेंटेशन को बिल्कुल ठीक तरीके से किया, तो तब क्या था, इग्नू पर इतना ज्यादा लोड नहीं था, मतलब कि वहां पर इतनी ज्यादा एप्लीकेशंस नहीं थी, तो साथ ही में टीम वर्क कर रही थी इग्नू की और साथ ही में एडमिशंस कंफर्म हो ही जा रही थी। लेकिन अब देखिए जब बंडल ऑफ एप्लीकेशंस उनके पास जा रही हैं, डेली न्यू स्टूडेंट यहां पर रजिस्टर कर रहे हैं, अप्लाई कर रहे हैं, तो उनके पास काफी एप्लीकेशंस होती जा रही हैं, तो वो एक एक एप्लीकेशन को वेरीफाई कर रहे हैं, उसके बाद एक्सेप्ट कर रहे हैं, ठीक है। सो सबसे पहला कारण तो ये हो सकता है कि अभी तक कंफर्म नहीं हुई है, अगर आपने इन कुछ दिनों में अप्लाई किया है तो यहां पर यह हो सकता है कि अभी वहां पर बंडल ऑफ एप्लीकेशन होने की वजह से आपकी एप्लीकेशन उन तक ना पहुंची। लेकिन अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिसने स्टार्टिंग टाइम पे ही यहाँ पर एडमिशन के लिए अप्लाई कर दिया था या फिर पंद्रह बीस दिन हो चुके हैं, अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है, तो आप ये चीज देखिए कि आपने कहीं ये वाली गलती तो नहीं की थी। सो देखिए जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको पूरी जो डॉक्यूमेंट्स बताए जाते हैं कि ये वाले सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपको अपलोड करने हैं, ठीक है। और ये भी बताया गया है it is necessary to scan documents from your originals. तो अगर तो आपने मेरी वीडियो देखकर यहाँ पर एडमिशन ली होगी तो मैंने तो प्रॉपर ये चीजें पहले समझाई थी, लेकिन इसको समझते हैं। देखिए सबसे ज्यादा जो स्टूडेंट्स गलती क्या करते हैं, जैसे यहाँ पर आपको लिखा है ना लेस देन हंड्रेड के बी और यहाँ पर भी हंड्रेड के बी, टू हंड्रेड के बी, तो जब आप अपने मोबाइल फोन से फोटो क्लिक करते हैं देन वहां पर उसकी जो क्वालिटी होती है वो एक डेढ़ एम बी तक जाती है। तो फिर अब तब कहते हैं यहाँ पर यार डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं हो रहा है, चलो हम ऑनलाइन जाकर किसी यहाँ पर मतलब वेबसाइट को यूज करके उसको कंप्रेस कर लें। तो जब आप अपनी उस फोटो को, सर्टिफिकेट को कंप्रेस करते हैं तो उससे क्या होता है, उसकी क्वालिटी इतनी ज्यादा लो हो जाती है कि आपका रोल नंबर जूम करने पर भी रीड वो नहीं कर पाती है, ठीक है, इग्नू की टीम।
एक तो ये गलती होगी जो आप अपने मोबाइल फोन से फोटो खींचकर उसे कंप्रेस करते हैं। सेकंड गलती करते हैं कई अपने यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो ओरिजिनल से नहीं बल्कि जेरोक्स से स्कैन कर लेते हैं, ठीक है। सो ये दो गलतियां हैं, इसका पहले बताता हूँ सोल्यूशन क्या है, इसके बाद एक और बड़ी गलती है वो भी सुन लेना। अभी तो ये उनके लिए है जो एडमिशन लेने वाले हैं। तो आपको अपने डॉक्यूमेंट वहां पर आप कैफे से जाओ, वहां पर जाकर स्कैन करवाओ, ठीक है, इतनी क्वालिटी का उनको चाहिए बता दो, ठीक है, तो आपको आपकी ड्राइव पे या मेल पे आपको भेज देंगे, उसे अपलोड करना है, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया। लेकिन मैं आपको एक चीज और रिकमेंड करता हूं कि कैफे से अपना फॉर्म मत भरवाना, कई बार वो कोई मिस्टेक कर देते हैं, फिर आपको बहुत ज्यादा वहां पर मुश्किलें आती हैं। जैसे कमेंट्स आते हैं, सर उन्होंने हमारा ओडीएल की जगह ऑनलाइन का फिल कर दिया, अब हम क्या करें, फिर बाद में आप रीजनल सेंटर घूमते रहो, डेट ऑफ बर्थ गलत होगी, ये वो, तो अपनी ओर से फिल करो, लेकिन डॉक्यूमेंट्स वहां से आप स्कैन करवा सकते हैं, ठीक है। सो डॉक्यूमेंट्स की मिस्टेक, सबसे पहले बंडल ऑफ एप्लीकेशंस था, फिर ये डॉक्यूमेंट्स है, और अब थर्ड देखिए यहां पर एक जो स्टूडेंट गलती करते हैं, जैसे कि कमेंट्स भी आते हैं, सर हमारा अभी तक रिजल्ट नहीं आया है या फिर रिजल्ट आ चुका है, फाइनल सर्टिफिकेट नहीं आया है, क्या मार्कशीट लगाकर ही एडमिशन मिल जाएगी? सो यहां पर देखिए कई अब स्टूडेंट्स क्या करते हैं, वो अपनी सिर्फ मार्कशीट लगा देते हैं और एडमिशन के लिए अप्लाई कर देते हैं, फीस को पे कर देते हैं। अब वेट कर रहे हैं कि सर अब हम क्या करें, क्या कोई मुश्किल तो नहीं आएगी। सो देखिए अगर इग्नू की गाइडलाइंस को रीड किया जाए तो वो ये कहता है अगर आपके पास अभी तक फाइनल डिग्री नहीं आई है तो प्रोविजनल सर्टिफिकेट लगा दो, ठीक है। अगर फाइनल डिग्री नहीं आई है, फाइनल सर्टिफिकेट नहीं आया है, तो प्रोविजनल सर्टिफिकेट क्या होता है कि जिस कॉलेज से या जिस आपने स्कूल से स्टडी की है वो आपके सर्टिफिकेट देता है, वहां पर लिखा होता है कि स्टूडेंट्स ने यहां से अपनी स्टडी को कंप्लीट किया, इसका रिजल्ट आ चुका है और अब ये आगे एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल है, जब यहां पर इसकी डिग्री आएगी तो हम इसको रिलीज कर देंगे, ठीक है। तो ये एक प्रोविजनल सर्टिफिकेट होता है, तो आप इसे लगा सकते हैं। सो अब कई यहां पर क्या करते हैं स्टूडेंट्स, वो डायरेक्टली अपनी मार्कशीट को लगाकर ही भेज देते हैं। अब कई स्टूडेंट्स की अगर ऑनेस्टली बात करूं, पहले जो मुझे कमेंट्स आए हैं, क्वेरीज आई, मेल्स वगैरह आई थी, वहां पर कई स्टूडेंट्स की क्या है कि मार्कशीट से ही उनकी एडमिशन Confirm हो गई, लेकिन टाइम तो लगेगा। लेकिन कई स्टूडेंट्स क्या जो फिर प्रोविजनल सर्टिफिकेट लगाते हैं उनका जल्दी हो जाता है क्योंकि उन्होंने सब कुछ ठीक किया होता है। सो देखिए अब इसको दोबारा एक कुछ सेकंड्स में बता दूं। सबसे पहले एप्लीकेशन ज्यादा होने की वजह से, सेकंड जब आपके डॉक्यूमेंट क्लियरली नहीं दिखेंगे, जब वो वहां से चेक करेगी टीम, जब वो सही नहीं दिखते हैं तो वो जल्दी से अगली एप्लीकेशन की ओर चले जाते हैं क्योंकि उनके पास बहुत सारी एप्लीकेशन है, वो आपकी पेंडिंग में डाल देते हैं कि इसको एंड में करेंगे, ठीक है, या फिर बाद में कर लेंगे। देन थर्ड कि आपका अगर प्रोविजनल सर्टिफिकेट नहीं लगाया उसकी वजह से वो डिसीजन लेने में टाइम टेकिंग हो जाता है कि वो कितना टाइम आपको लगता है। और अब बात करते हैं कि एडमिशन Confirm कब होगी, ठीक है। इसके बाद ये भी बताऊंगा अगर Confirm नहीं हुई तो क्या रिफंड उसका होगा। सो देखिए अगर बात करें कब होने की तो कई स्टूडेंट्स की तो 10 दिन में, 5 दिन में, 15 दिन में भी Confirm हो जाती है, लेकिन कई स्टूडेंट्स की एडमिशन कंफर्मेशन में काफी टाइम भी लग जाता है, लाइक 2 मंथ भी लग जाते हैं, 3 मंथ भी मैंने लगते हुए देखे हैं। कई बार तो असाइनमेंट्स का टाइम आ जाता है लेकिन वहां पर एडमिशन ही Confirm नहीं हुई है। सो इग्नू ऐसी चीजें करता है। जब मेरी एडमिशंस की आप वीडियोस देखेंगे तो मैं इसमें ऑनेस्टली बताता हूं, इग्नू पर आपको ये ड्रॉबैक्स तो मिलेंगे ही मिलेंगे। अगर आप रेडी हो, फीस नो डाउट कम है, तो आप एडमिशन तभी लेना, ठीक है। सो एडमिशन कंफर्मेशन कई बार डिले भी लगा देता है।
अगर आप कोई भी चैनल उठा लो यूट्यूब पे इग्नू का, तो वहां पर आपको कोई एग्जैक्ट डेट नहीं बता सकता कि आपकी एडमिशन इस डेट को Confirm हो जाएगी, ठीक है। और मैं भी इसी तरीके से कहता हूं, मैंने आपको रीजन बता दिया, अगर आपने सब कुछ ठीक किया हुआ है तो वरी मत करो, जैसे ही आपकी एप्लीकेशन उनके पास पहुंचेगी, मतलब कि बंडल ऑफ एप्लीकेशन में से आपका नंबर आएगा, तो आपकी एडमिशन हंड्रेड परसेंट जल्दी कंफर्मेशन हो जाएगी। लेकिन अगर आपने इनमें से कोई मिस्टेक की हुई है तो आपकी एडमिशन कंफर्मेशन में डिले हो सकता है या फिर कैंसिल भी हो सकती है। तो अब बात आती है कि अगर आपकी एडमिशन Confirm नहीं हुई तो क्या रिफंड मिलेगा? देखिए हंड्रेड परसेंट इग्नू आपकी फीस को रिफंड कर देगा। अगर आपने देखिए फीस को पे कर दिया, आपके डॉक्यूमेंट्स में प्रॉब्लम आ गई या फिर ऐसी कोई भी चीज हो गई और आपकी एडमिशन एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाती है, मतलब कि एडमिशन Confirm नहीं होती है, तो हंड्रेड परसेंट आपकी फीस यहां पर रिफंड कर दी जाएगी, ठीक है। और एक और स्टेज है कि यहां पर मान लो आपने एडमिशन ले भी ली है, अब आपको प्रोग्राम से आप विड्रॉ करना चाहते हो, आपको नहीं अच्छा लगा, तो कुछ टाइम पीरियड्स होते हैं, जैसे कि यहां पर भी देखिए मेंशन किया हुआ है, मैं अगर आपको यहां से रीड करवाऊं तो यहां पर देखिए आपको बिल्कुल नीचे जहां पर अगर आप इस वाले इंटरफेस पर आते हैं तो यहां पर आपको सारा registration fee, cancellation of admission और रिफंड ऑफ फी का सारा यहां पर दिखाया गया है। तो इस सेक्शन को आप रीड कर सकते हैं, ठीक है। सिर्फ आपकी जो रजिस्ट्रेशन फीस होती है सौ, दो सौ या तीन सौ रुपया, वो नहीं वापस आती है, बाकी आपकी जो फीस है वो आपकी रिफंड हो जाती है अकॉर्डिंग टू नॉर्म्स जो यहां पर लिखे हुए हैं, ठीक है। अगर आप वॉलंटरी मतलब कि अगर आप खुद वहां से करते हैं विड्रॉ तो तब भी फीस आपको रिफंड मिलेगी, लेकिन अगर आपकी एडमिशन Confirm नहीं होती है तो तब भी आपको रिफंड मिलेगा, इसके लिए आपको वरी नहीं करना है, ठीक है। सो यहां पर देखिए फाइनल जो वीडियो का कंक्लूजन यही निकल कर आता है, जैसे कि मैंने कमेंट्स में भी बताया है कि अब स्टूडेंट्स कहते हैं सर हमारी एडमिशन Confirm नहीं हो रही है, क्या ये चीज हो गई है, अगर डॉक्यूमेंट गलत अपलोड हो गया है अब क्या होगा। सो देखिए मैंने आपको प्रॉपर आंसर दे दिया है, इसका आंसर यही है कि अगर तो आपने ये वाली गलतियां नहीं की हैं सो आप वरी मत करो, आपकी एडमिशन Confirm हो जाएगी। हो सकता है बंडल ऑफ एप्लीकेशन की वजह से आपकी अभी तक एप्लीकेशन वहां पर ना पहुंची हो, जैसे पहुंचेगी Confirm हो जाएगी। लेकिन अगर आपने इनमें से कोई भी मिस्टेक की हुई है, हो सकता है आपकी एप्लीकेशन उनके पास पहुंची हो, लेकिन ये वाली गलतियां होने की वजह से आपकी एप्लीकेशन को उन्होंने पेंडिंग में डाल दिया हो, ऐसा भी हो सकता है। सो देखिए अब आपकी एडमिशन हो सकता है कि पंद्रह बीस दिन में Confirm हो जाए, हो सकता है दो महीने तीन महीने भी लग जाए। आपको पहले ही अवेयर किया था कि इग्नू पर इस तरीके से भी हो सकता है, ठीक है। सो ये देखिए आपका प्रॉपर आंसर था। अब आप अपनी डेट के साथ नीचे कमेंट कर सकते हैं कि आपने किस डेट को यहां पर अप्लाई किया था और आपकी अभी एडमिशन Confirm हुई है या फिर नहीं हुई है। उसके बाद जब Confirm हो जाएगी तो उसी कमेंट के नीचे कमेंट जरूर कर देना कि अब सर Confirm हो गई है इस डेट को, जिससे कि बाकी जो कैंडिडेट्स इस वीडियो को देखेंगे उनको भी प्रॉपर पता चल जाएगा कि उनकी भी कितने दिन में हो सकती है। और आप अपना बाकी भी लिख सकते हैं कि आपको इनमें से कोई गलती आपने की थी तब भी हो गई या फिर नहीं की थी तो क्या हमारी Confirm नहीं हुई है, कैंसिल हो गई है। तो इस वीडियो को सेव करके रख लो, नीचे कमेंट में जरूर बताना कि इस तरीके से सर हुआ है, ठीक है। इस वीडियो में आप बता सकते हैं। सो ये थी दोस्तों पूरी एक प्रॉपर वीडियो इग्नू को लेकर। सो दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसी इग्नू की और भी अपडेट्स मिलती रहे रेगुलरली, तो और यहाँ पर आपको जॉब्स की अपडेट साथ में मिलती रहे, ऑनलाइन फ्री कोर्सेज की अपडेट, तो ये सारा कंटेंट आपको मेरे इसी चैनल पर मिल जाएगा। सो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन को हिट जरूर कर लेना। और दोस्तों आप मेरे व्लॉग्स चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, उस पर मैं देखिए अभी घूमने गया था दुबई, मलेशिया, सिंगापुर, तो वहां पर मैंने कई एंटरटेनमेंट के लिए व्लॉग्स डाले हुए, अपना ट्रैवल डाला हुआ है, तो आप उसको भी देख सकते हैं। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहां पर जाकर उसको भी जरूर सब्सक्राइब कर लेना एंड एंजॉय करना सभी व्लॉग्स को। सो गाइस ये थी प्रॉपर वीडियो, तो होप सो वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। चलिए जल्दी मिलते हैं ऐसी और भी नेक्स्ट अवेलेबल वीडियोस के साथ, तब तक के लिए आप सभी को अलविदा।